Hello students, good morning to all. Hope so you will be safe at home. Dear student, uh, today's our topic is tenses. Uh, dear students, जब भी टेंसेस की बात आती है तो माइंड में मतलब uh, एक ही सवाल उठता है कि टेंसेस हमें नहीं आएँगे। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बता देता हूँ टेंसेस बहुत ज़्यादा इजी है। जैसे मतलब आपको करवाया जाए आप उसी तरीके से करें, आप लाइफ में कभी भी जो टेंसेज है वो नहीं भूल भूलोगे। एंड that grammatical part में जब भी टेंसेज से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज होगी या क्वेश्चंस होगा आप उसको अच्छे से अंडरस्टैंड भी कर पाओगे एंड that अच्छे से मतलब सेंटेंस को क्लैरिफाई भी कर पाओगे। डियर स्टूडेंट्स, टेंसेज टेंसेज की जब हम बात करते हैं तो हमारे माइंड में सबसे पहले एक बात आती है कि टेंसेज होता क्या है। टेंसेज का uh, मतलब हम यूज़ जो करते हैं उससे पहले टेंसेज का जो स्पेसिफिक मीनिंग है वो है क्या। जब भी टेंसेज की बात आती है तो सबसे पहले हमारे माइंड में एक ही वर्ड आता है, टाइम। एंड that जब भी टेंसेज को हम टाइम के अकॉर्डिंग डिनोट करते हैं, वैसे टेंसेज का जो हिंदी मीनिंग होता है काल, जिसको हम समय भी बोल देते हैं, और जो टाइम की जब हम बात करते हैं, tenses is a category that expresses time reference, यानी कि टेंस वो श्रेणी है जो समय संदर्भ को व्यक्त करता है। लाइक लेट्स सी here, मैं यहाँ पे राइट भी कर देता हूँ, tenses, tense is a, let's see here student, tense is a category that express time reference, यानी कि टेंस एक जो कैटेगरी है, श्रेणी है जो टाइम एक्सप्रेस यानी जो समय संदर्भ को एक्सप्रेस करती है या व्यक्त करती है, उसको हम टेंस कहते हैं। बट स्टूडेंट्स, जब हम बात करते हैं टेंसेस की तो टेंसेस में जब टाइम हम बोल देते हैं टाइम, लाइक टेंस को हम टाइम बोल देते हैं, बट क्या इसका कोई दूसरा नाम भी है? कभी मतलब आपको समझ में आया या कभी सुनने को मिला? क्योंकि जब हम टाइम की बात करते हैं तो इंग्लिश ग्रामर में ऐसे रूल होते हैं जो हमें बताते हैं कि कोई भी काम कौन से समय पे हो रहा है, तो देन हम वहाँ पे क्या करते हैं, टाइम को डिनोट करते हैं। फॉर एग्जांपल लाइक जैसे uh, मैं एक एग्जांपल आपको बता बता देता हूँ। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, यानी कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। अब जो इसमें पढ़ाना है, इट मीन्स दैट कि वो एक टाइम कंडीशन को शो कर रहा है कि वहाँ पे कोई चीज़ पढ़ाई जा रही है। बट जब हम बात करते हैं टेंसेस को टाइम के अकॉर्डिंग, क्या इसका कोई दूसरा नाम हो सकता है? हाँ डियर स्टूडेंट्स, टेंस का दू, दूसरा नाम होता है, वो होता है वर्क, यानी कि काम। अब हमें जब टेंसेस की टर्म को बताया गया है, टर्म टेंसेस के बारे में बताया गया कि टेंसेस का जो हम टाइम ही बोल देते हैं, बट टेंसेस को हम एज ए वर्क के अकॉर्डिंग भी डिनोट करते हैं। और इसकी जो कंप्लीट सेंस को जब हम डिफाइन करते हैं कि English ग्रामर में ऐसे रूल होते हैं जो हमें बताते हैं कि कोई भी काम एक तो कौन से समय पे हो रहा है और वो काम यानी कि कितना हुआ है, यानी उसका जो वर्क का जो टाइम कंडीशंस थी वो कितनी रही है। अब हमने एक एग्जांपल लिया था कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। अब इसमें आ, काम तो है कि मान लें कि वो पढ़ा रहा है, मीन्स मैं पढ़ा रहा हूँ, जैसे अलग कोई कोई भी पढ़ा रहा है, पढ़ाने का काम वहाँ पे हो रहा है, लेकिन क्या कोई इसमें कोई ऐसा ऐसी जो चीज़ है वो जो मिसिंग हो? हाँ, ये हमें बताता है कि जो काम है वो आ, कितना हुआ है। इट मीन्स दैट कि वो टेंसेस के रूल से हमें बताता है कि कोई भी काम कितने समय में आ, जो हुआ है और या हो रहा है वो हमारा टेंसेस होता है। जैसे हमने पहले ही मतलब हमने डिफाइन किया था कि टेंसेस जो है उसको टाइम के अकॉर्डिंग डिनोट करते हैं, वर्क के अकॉर्डिंग डिनोट करते हैं कि English ग्रामर में ऐसे रूल होते हैं जो हमें बताते हैं कि कोई भी काम कौन से समय में हो रहा है और वह काम कितना हुआ है। आफ्टर दैट जब भी हम टेंसेस की बात करते हैं तो आ, सबसे पहले हम करते हैं टाइप्स ऑफ टेंसेस। अब जब टाइप्स ऑफ टेंसेस की बात आती है तो माइंड में वही चीज़ निकल के आती है कि टाइप्स की जब हम बात करते हैं कि कोई भी प्रकार हो सकता है, तो यहाँ पे भी जो टाइप्स ऑफ टेंसेस है वो दो पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं। एक तो जो टाइम और एक जो हमारा क्या है वर्क। अब वैसे तो देखो टाइप्स ऑफ टेंसेस की जब बात करते हैं तो थ्री टाइप्स में होते हैं, लेकिन टाइम के अकॉर्डिंग जो टेंसेस की जो टाइप्स हैं वो क्या है कि एक तो जो हमारा पास्ट है वो टाइम के according, present and future. Future past यानी कि जो भूतकाल है या जो बीत गया है, भूतकाल या बीता हुआ जो समय है, प्रेजेंट वर्तमान काल और फ्यूचर भविष्य काल। अब ये तो हुई टाइम की जो टाइप्स हैं, यानी टाइम के कितने टाइप्स हैं, थ्री टाइप्स हैं, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। अब जब हम बात करते हैं वर्क की, लाइक लेट्स सी here कि जब हम बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ टेंसेज कि हमने टाइम को डिनोट कर दिया पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर में, एंड दैट वर्क की भी मतलब क्या होती है कि हाँ टाइप्स होती हैं। First like that indefinite, सेकंड इसका है continuous and that perfect and perfect continuous. Dear students, let's see here indefinite. जब हम बात करते हैं वर्क के अकॉर्डिंग कि इनडेफिनेट हो, मतलब उसकी टाइप्स है, कॉन्टीन्यूस उसकी टाइप्स है, परफेक्ट उसकी टाइप्स है एंड परफेक्ट कॉन्टीन्यूस उसकी टाइप्स है। अब जब हम बात करते हैं इनडेफिनेट की, इनडेफिनेट का हिंदी मीनिंग आप सभी को पता होगा कि जो चीज़ क्या हो, अनिश्चित हो, वो हमारी क्या होती है, इनडेफिनेट, जो मतलब हम डिफाइन करते हैं उसको अनिश्चित थिंग्स के साथ। कंटिन्यूस जो लगातार जारी कह सकते हो आप, या जो चल रहा है उसमें, उसके अकॉर्डिंग। परफेक्ट, परफेक्ट मीन्स कि वो पूरा है या पूर्ण है, या आप कह सकते हो कंप्लीट भी बोल सकते हो उसको। एंड that मैं एक बार थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगा कि इनडेफिनेट अनिश्चित, जिसको मतलब हम कह सकते हैं नॉट कंफर्म भी हो सकता है, कंटिन्यूस मीन्स लगातार, जिसको हम प्रोग्रेसिव भी बोल सकते हैं, परफेक्ट जो मतलब कंप्लीट यानी पूर्ण हो चुका है। नाउ लेट्स परफेक्ट कंटिन्यूस के बारे में हम थोड़ा सा बाद में डिस्कस करेंगे। वैसे ये इन दोनों uh, जो वर्क के टाइप्स हैं इनसे मिलकर बना के परफेक्ट कंटिन्यूस, यानी कि कोई भी काम uh, मतलब जारी भी है लेकिन अभी वो पूरा आ, कुछ पूरा हो चुका है और कुछ जो उसमें आ, काम अभी बाकी है। डियर स्टूडेंट्स, डियर स्टूडेंट्स, जब भी हम बात करते हैं कि लाइक टेंसेस की, आ, कि हमें मतलब हमने स्टार्ट किया कि टेंसेस क्या है, आ, कि मतलब कोई भी काम या एक तरीके से उस वो काम कितना हुआ है उसके बारे में हमने थोड़ा सा मतलब आ, अभी हमने किया। जब हम टेंसेस की बात आई, टेंसेस के और क्या नाम है, तो हमने टाइम और एंड दैट वर्क को डिफाइन कर दिया। अब जब बात आई कि टाइम को हम किस तरीके से शो आउट करते हैं एंड वर्क को किस तरीके से शो आउट करते हैं, वो हमने यहाँ पे उसको भी क्लैरिफाई कर लिया। नाउ लेट्स सी हेयर कि जो टेंसेस की जो टाइप्स है वो टाइम्स और वर्क के अकॉर्डिंग है, और आप इनको इस तरीके से मतलब बेटर वे में आप समझ सकते हो। नाउ लेट्स चेक हेयर कि जो टेंसेस की जो टाइप्स हैं, मतलब जो थ्री टाइप्स हैं, उनको हम कैसे डिफाइन करेंगे या कैसे मतलब उनको चेक करेंगे। Now let's see here types of tenses. There are three types of tenses, present tense, past tense and future tense. Dear students, आप इनके साथ टेंस ज़रूर मेंशन करें जब भी आप अपनी फेयर नोटबुक में या कहीं पे भी मतलब आप नोट्स प्रिपेयर कर रहे हो तो देन उसके according present tense, past tense and future tense. Dear students, जब भी हम टाइप्स की बात करते हैं तो there is a three types of tenses, present, past and future. Present जो हमारा वर्तमान काल है, पास्ट हमारा जो भूतकाल है और फ्यूचर हमारा जो भविष्य काल है। अब इनको हम कैसे समझेंगे या इनको मतलब कैसे डिफाइन करेंगे कि प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस को हम एक फॉर्मल वे में या एक तरीके से हम आ, कह सकते हैं आसान तरीके से उनको कैसे डिफाइन करें। प्रेजेंट टेंस, जब भी हम प्रेजेंट टेंस की बात करते हैं इट मीन्स दैट कि कोई भी काम क्या है अभी चल रहा है, यानी कि उस काम में अभी मतलब ये कह सकते हो कि काम पूरा होने की तो बाद की बात है, लेकिन उस काम में अभी भी क्या है कुछ पेंडिंग वर्क है, यानी कि वो चल रहा है। पास्ट टेंस यानी कि जो चीज़ें पहले बीत चुकी है या भूतकाल है, एंड दैट फ्यूचर जो आने वाला है। इनके हम जैसे अगर एक एक एग्जांपल की बात करें, जैसे कि अब हमारी जो है टेंस की क्लास चल रही है, इट मीन्स दैट कि वो प्रेजेंट टेंस है। पास्ट टेंस कि हमने लास्ट डे हमने क्या किया था कि हमने वर्ब्स के अकॉर्डिंग मतलब हमने जो कुछ टॉपिक्स थे या वर्ब्स थी उनकी कह सकते हैं हम टाइप्स को या उनकी फॉर्म को हमने डिफाइन किया था कि फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है या थर्ड फॉर्म है। एंड फ्यूचर टेंस कि कल हम टेंसेस के जो पास्ट टेंस है उसके जो और स्ट्रक्चर्स हैं, रूल्स हैं, उनको हम पढ़ेंगे तो वो हमारा फ्यूचर टेंस होगा। Now let's see here students and dear students, अब हम पहले मतलब उन चीज़ों पे बात कर चुके हैं कि टेंसेस की जो टाइप्स हैं एंड दैट उनके टाइम और वर्क के भी जो टाइप्स हैं देन उनके। अब बात आती है कि टेंसेस का जो मेन जो पार्ट होता है कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्पिंग वर्ब, वो हमें कैसे पता चलेगा। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। जैसे कि मान लो कि आपके स्कूल में कोई सेमिनार चल रहा है और उस स्कूल में जो बच्चे हैं वो सभी की जो ड्रेस जो है सेम है, तो आप कैसे मतलब उनको डिफाइन कर पाओगे कि वो आपके स्कूल के बच्चे हैं या इट मीन्स दैट कि किसी और अदर स्कूल से बच्चे आए हैं या फिर वो किसी कैंपस से रिलेट करते हैं या किसी एकेडमी से रिलेट करते हैं। तब हमें क्या करना पड़ेगा कि उन बच्चों को एक स्पेशल यूनिफॉर्म कोड कह सकते हो आप या ड्रेस कोड मतलब हमें उनको देना पड़ेगा। जैसे कि हम मान लेते कि मान ले हमारे स्कूल्स के बच्चों को हम दे देते हैं, रेड कलर शो कर देते हैं कि उनकी है ना रेड कलर की क्या होनी चाहिए, शर्ट होनी चाहिए, और जो अदर कैंपस के हैं वो क्या होंगे, वो हमें आ, मतलब ग्रीन जो कलर की जो है शर्ट या मतलब जो आ, जो हाँ ग्रीन कलर का मतलब जो कॉन्सेप्ट उनका यूनिफॉर्म में रहेगा। अब हमें पता चल जाएगा कि हमारे स्कूल के बच्चे कौन हैं एंड दैट अदर स्कूल्स के या अदर कैंपस के बच्चे कौन हैं। उसी तरीके से हमें टेंसेस में आ, मतलब ये पता चल पता चलेगा कि वो टेंसेस है कौन सा, लेकिन उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्पिंग वर्ब की सहायता लेनी पड़ेगी। अब वो सहायता कैसे होगी कि प्रेजेंट जो टेंस है या पास्ट टेंस है या फ्यूचर टेंस है, इसमें कि प्रेजेंट टेंस कब होगा, पास्ट टेंस कब होगा और फ्यूचर टेंस कब होगा, वो हम हेल्पिंग वर्ब की जो सहायता से मतलब उनको देख पाएंगे। सिंप्लीफिकेशन है, आपके सामने मैंने कुछ चीज़ें यहाँ पे नोट डाउन की है।
Do does is am are has have ये तो हमारा क्या होगा कि ये जो हेल्पिंग वर्ब कहीं पे भी आती है it means that कि वो हमारा प्रेजेंट टेंस है। प्रेजेंट टेंस का वो इंडेफिनेट है कंटिन्यूस है परफेक्ट है परफेक्ट कंटिन्यूस है, वो हम बाद में उस पर डिस्कस करेंगे। पास्ट टेंस मीन्स कि जहाँ पे did was were या हैड यानी कि वो क्या हो हेल्पिंग वर्ब हो, तब हमें पास्ट टेंस का पता चलेगा। Future tense will shall will shall have will will have shall have and that और इसके जो आगे के पार्ट्स हैं वो हम आगे की वीडियोस में उनके बारे में डिस्कस करेंगे। अब आपको ये तो पता चल गया कि प्रेजेंट टेंस में ये चीज़ें हैं और पास्ट टेंस में है एंड फ्यूचर टेंस, लेकिन उसका पता कैसे चलेगा? अब आपके पास क्वेश्चन भी होगा कि सर हमें उसका मतलब कैसे पता चलेगा कि ये प्रेजेंट टेंस है, पास्ट टेंस है, फ्यूचर टेंस है, या मतलब जो हेल्पिंग वर्ब है ये है क्या चीज़? तो हम एक एग्जाम्पल के थ्रू उसको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक सेंटेंस राइट किया, for example Radha does not understand English. अब बात वही थी कि हमने यहाँ पे ये रीड किया था कि प्रेजेंट टेंस है, पास्ट टेंस है एंड फ्यूचर टेंस है। प्रेजेंट टेंस में हम इन जो चीज़ों का यूज़ करते हैं, पास्ट में इन चीज़ों का यूज़ करते हैं एंड फ्यूचर में इन चीज़ों का यूज़ करते हैं। बट इस सेंटेंस के थ्रू हम कैसे मतलब उसको डिफाइन कर पाएंगे कि वो प्रेजेंट टेंस है, क्योंकि हमने देखो अभी किया कि प्रेजेंट टेंस में जो हेल्पिंग वर्ब है वो क्या यूज़ होगी। हाँ, let's see here does, यानी कि it means that कि ये कंफर्म है कि ये हमारा प्रेजेंट टेंस है, क्योंकि हमने अभी एक लिस्ट के माध्यम से या लिस्ट के थ्रू हमने क्या किया था कि डू या डज हो तो हमारा प्रेजेंट टेंस होता है। अब ये तो हमें पता चल गया कि डज है वो हमारी हेल्पिंग वर्ब हो गई और प्रेजेंट टेंस हो गया। लेकिन बात यहाँ पे ये भी है कि ये तो हमें टाइम कंडीशंस का पता चला है, लेकिन जो टाइम रूल्स का पता चला है, it means that कि ये हमारा क्या है, ये हमारा है टाइम रूल्स। अब बात आई कि वर्क रूल, यानी कि वर्क रूल होगा क्या। अब ये वर्क रूल होता क्या है, यानी कि सर आप तो मतलब और भी ज़्यादा कंफ्यूज करते जा रहे हो कि टाइम, पहले तो टाइम के बारे में बताया कि टेंसेस टाइम, टेंसेस को हम टाइम कहते हैं, वर्क कहते हैं। फिर आपने डिफाइन किया कि जो टेंसेस के टाइम जो है वो प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर में आता है, और वर्क है वो indefinite, continuous, perfect and perfect continuous में आता है। लेकिन उसके बाद आपने डिफाइन किया कि कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्पिंग वर्ब है, उसमें present tense, past tense and future tense. Present tense में क्या आता है कि do does, is am are, has have आता है, और पास्ट टेंस में did, was were, had आता है, एंड फ्यूचर टेंस में will shall या उससे रिलेटेड जो है कॉन्सेप्ट वो आता है। अब ये टाइम्स रूल की भी आपने मतलब बता दिया, वर्क रूल होता क्या है। Now let's see here dear students, work rule. जब भी हम वर्क रूल की बात करते हैं, सॉरी वर्क रूल्स की बात करते हैं, इसमें हम जो हमारी फॉर्म ऑफ वर्ब है, Form of verb जो हमने लास्ट जो टॉपिक्स हमने किया था वर्ब्स का, कि हमारी जो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है या थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है। डियर स्टूडेंट्स, कुछ स्टूडेंट्स मतलब वहाँ पे प्रेजेंट नहीं थे, मैं थोड़ा सा उसको डिफाइन कर देता हूँ।